Hello friends, easy to healthy kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो अगर अचानक से कुछ आपको मीठा खाने का मन कर रहा है या फिर अचानक आपके घर गेस्ट आने वाले हैं तो चलिए फिर बनाते हैं स्वीट डिश बहुत ही कम सामान के साथ और बिल्कुल खाते ही मुंह में मेल्ट हो जाने वाली स्वीट डिश है। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक लीटर दूध लिया है, इसे उबलने के लिए रखती हूँ। ये उबल चुका है और अब इसमें एक कप के करीब में चीनी डालकर इसे उबाल लेंगे। तो मीठा आप यहाँ पर अपने अनुसार रखें, जितना भी आपको मीठा सूट करता है आप उसी अनुसार से इसमें चीनी डालें। और अब इसे थोड़ा सा उबलने देंगे। और यहाँ पे मैंने नॉर्मल टेम्परेचर का दूध लिया है, इसमें मैं सात से आठ चम्मच वनीला कस्टर्ड पाउडर का डालकर इसमें घोल रही हूँ। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी एसेंस फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर ले सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे। और अब देखिए इसे मैं घोल ले रही हूँ। तो चलिए अब इसे डालते हैं और मिक्स करते हैं। तो गर्मा गर्म दूध में इसे लो फ्लेम पर करते हुए थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसे मिक्स करना है, नहीं तो ये जम जाएगा और गुठलियाँ पड़ जाएंगी कस्टर्ड में। तो इसे लगातार चलाते हुए पकाना है, इसे छोड़ना नहीं है, नहीं तो गुठलियाँ पड़ जाएंगी। तो ये देखिए बहुत अच्छे से ये गाढ़ा हो चुका है और कलर भी बहुत अच्छा आया है। मैंने इसमें कोई भी कलर नहीं डाला और साथ ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ दो चम्मच शुद्ध घी। इससे काफ़ी अच्छा फ्लेवर और बहुत ही सॉफ्ट और माउथ वाटरिंग बनने वाला है। साथ ही मैंने डाल दिया है तीन कुटी हुई इलायची का पाउडर, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। आप चाहें तो यहाँ पर वनीला एसेंस भी डाल सकते हैं। और अब इसे भी मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से। और ये देखिए अब जमने की कंसिस्टेंसी में आ चुका है, तो बस इसे बंद कर देंगे। और यहाँ पे मैंने एक केक टिन लिया है, इसे अच्छे से घी से ग्रीस कर ली हूँ और नीचे की साइड में टूटी फ्रूटी डाल देंगे। आप चाहें तो यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स भी बारीक काट कर डाल सकते हैं। और एक बात और, अगर आपके कस्टर्ड नहीं जम रहे हैं तो एक से दो चम्मच दूध में घोलकर और इसमें मिक्स कर दें तो ये अच्छे से जम जाएगा। तो यहाँ पे मैंने कस्टर्ड में डाल दिया है कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, काजू, बादाम और किशमिश, थोड़े से टूटी फ्रूटी, और अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए बहुत अच्छे से ये गाढ़ा हो चुका है, कढ़ाई के किनारे भी छोड़ रहे हैं, बहुत ही अच्छा गाढ़ा हो गया है। ये देखिए स्पैचुला पे लग रहा है। तो बस ये रेडी है और अब इसे केक टिन में डाल देंगे। केक टिन में इकट्ठा नहीं डालेंगे, नहीं तो जो नीचे हम हमने टूटी फ्रूटी लगाया है वो इकट्ठा हो जाएगा, एक साथ हो जाएगा, इसलिए थोड़ा थोड़ा कर कर कलछी से ही इसमें डालें। और ऊपर से अब मैं डाल रही हूँ टूटी फ्रूटी, आप चाहें तो ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं।
और अब इसे दो से तीन घंटे ठंडा होने के लिए रख देंगे। ठंडा होते ही ये जम जाएगा। तो ये देखिए, ये जम चुका है। आप चाहें तो यहाँ पर इसे एक घंटे या आधा घंटा फ्रिज में भी रख सकते हैं और अच्छे से ये सेट हो जाएगा। तो चलिए अब आपको मैं कट करके दिखाती हूँ। तो ये बहुत ही अच्छा बना है, बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही सॉफ्ट और बिल्कुल माउथ वाटरिंग होता है, बहुत ही टेस्टी लगेगा आप लोगों को। तो आप लोग एक बार ज़रूर इसे बनाकर ट्राई करें। और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ कि ये custard barfi कैसी बनी है। देखिए कितना अच्छा जम चुका है। थोड़ी देर फ्रिज में रख देंगे तो ये और अच्छे से सेट हो जाएगा और बहुत ही मज़ा आने वाला है ठंडा ठंडा खाने में। तो चलिए फिर ट्राई कीजिए। Thank you, bye bye.